अर्थ, उच्चारण या व्याकरण के अनुसार एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर। अपनी हिंदी सुधारें। चाय और कॉफी। आप क्या लेंगे? बिल्कुल अलग अलग क्षेत्रों से आए हुए नितांत असंबद्ध इन दो शब्दों और पेयों की दोस्ती लाजवाब है। रहते साथ हैं, पर एक साथ नहीं लिए जाते। चाय मूलतः चार रूप में चीन की मंदारिन भाषा का है। आजकल संसार में कोई जगह नहीं होती जहाँ चाय नहीं पी जाती। एक चुटकुले के अनुसार जब तेनसिंह एवरेस्ट के शिखर पर पहुँचे थे तब वहाँ भी चाय की दुकान पहले से खुली हुई थी। विभिन्न भाषाओं में एक और चा से चाय, चाई, चाय, चाह शब्द रूपों का तथा दूसरी ओर सा, से, टे, टी शब्दों का विकास हुआ है। इसका मतलब ये है कि चाय और टी शब्द एक ही पूर्वज से जन्मे सगे संबंधी हैं। चाय पर सर्वप्रथम पुस्तक चीन के लू चू ने सन 780 ईस्वी में चा चिंग नाम से लिखी थी। चीन में बौद्ध धर्मावलंबियों ने इस पेय का प्रचार किया था कि वे लोग शराब जैसे अधिक नशीले पदार्थों के उपयोग से बचना चाहते थे। चाय में बहुत थोड़ा सा विटामिन सी होता है, अन्यथा इसका आहार मूल्य स्वतः कुछ भी नहीं है, इसमें डाले गए दूध और शक्कर को छोड़कर। लेकिन इसका प्रभाव स्फूर्तिदायक होता है, क्योंकि ये शारीरिक कार्य करने की दृष्टि से पेशियों को उत्तेजित करके थकान मिटाती है और मानसिक सक्रियता बढ़ाती है, जिसका कारण ये है कि इसमें कैफीन नाम का एक तत्व होता है। एक प्याले में एक ग्रेन यानी आधी रत्ती के बराबर। अब कॉफी पर आइए। एक मत के अनुसार ये पदार्थ सबसे पहले अबिसीनिया देश में कफ्फा नाम के स्थान पर मिला था, जिसके आधार पर इसका नामकरण हुआ। दूसरे अधिक मान्य मत के अनुसार कॉफी अरबी भाषा के कहवा शब्द का विकसित रूप है, जो तुर्की में कहवे हो गया। आगे बढ़ने पर ये इटालियन में कैफे वर्तनी के साथ गृहीत हुआ तथा फ्रेंच, पुर्तगाल, स्पेनी में कैफे, जर्मन में कफी और अंग्रेजी में कॉफी हुआ। कहवा का आरंभिक अर्थ नशा करने वाला पदार्थ है। कहा जाता है कि नवीं शताब्दी में काल्दी नाम के गडरिये ने एक पेड़ के बीजों को अपनी बकरियों के द्वारा खाए जाने के बाद खुद खाकर देखा।
जिससे उसकी थकावट मिटने के साथ साथ उसे हल्का सा नशा हो गया। बस इसका भी नाम कहवा चला दिया गया। चाय के समान कॉफी से भी स्फूर्ति आती है और नींद दूर होती है। कारण वही है कैफीन की मौजूदगी। लेकिन इस पेय का असर दो ढाई घंटों के बाद ख़त्म हो जाता है, क्योंकि इसका प्रधान तत्व कैफीन मूत्र द्वारा शरीर से बाहर निकल जाता है। चाय के पौधे की आयु लगभग सौ वर्ष होती है। कॉफी के पेड़ से बीज लगभग पचास वर्ष तक प्राप्त होते हैं। आलेख भाषाविद डाॅ.रमेश चंद्र महरोत्रा, वाचक स्वर संज्ञा टंडन। Arpaa radio dot com की प्रस्तुति।